आसु धीरे उद्योत कर रसिक छाप हरी दास की नाभाजी के छप जवन गाते हैं तो आप लोग सुनके गाया कर इधर उदर शब्द आपके होंगे कोई बैतनी प्रयास करो आसु धीरे उद्योत कर रसिक छाप हरी दास की आसु धीरे उद्योत कर रसिक छाप हरी दास की जुगल नाम सोने मुझपत नित कुंज बिहारी जुगल नाम सोने मुझपत नित कुंज बिहारी जुगल नाम सोने मुझपत नित कुंज बिहारी अब लोकत रहें के निसकी सुख के अधिकारी अब लोकत रहें के निसकी सुख के अधिकारी गान कला गंधर्व शाम शाम शामा को तोसे गान कला गंधर्व शाम शाम शामा को तोसे गान कला गंधर्व शाम शामा को तोसे उत्तम भोग लगाए मूर मर कट तिमितोसे पे उत्तम भोग लगाए मूर मर कट तिमितोसे पे निपत द्वार ठाडे रहें दर्शन आसा जास के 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 ते आसु धीर उत्यों तकरे, रसक चाप हरिदा सके आसु धीर उत्यों तकरे, रसक चाप हरिदा सके बोलो प्रेम से कुझ विहारी कुझ विहारी, कुझ विहारी आसु धीर उत्यों तकर, रसक चाप हरिदा सके कलम ने श्रवन किया श्वामी सी हर्दाश जी महराज को रसक की चाप कौन ने दईये? किशोरी जी ने दईये रसक चाप ये रसक शब्द केवल स्वामी जी के लिए प्रयोग किया गया है जो रसमे डूवे वहे हैं उनको रसक नहीं कहते रसक कौन है? वो लो जो दूसरे इनकूवी रसमे डूवावे की शमता रखें वो रसक हैं वाकू रसक कहते सब रसक नहीं होते जो रसमे डूववे हो है वो रसक नहीं जो दूसरे इनकूवी रस प्रदान करें वो रसक है वो श्री स्वामी हरदाज जी महराज रसक चाप हरदास की निपती द्वार ठाने रहें दर्शन आसा जास की आसुधीर उद्योत कर रसक चाप हरदास की बड़े बड़े द्वार पर महराज राजा खड़े रहते हैं लेकिन स्वामी जी महराज कभी अपने ठाकूर जी की सेवा नहीं छोड़ते बड़े बड़े द्वार पर खड़े रहते हैं बड़े बड़े आकर के सोहनी लगाते हैं निदिवन राज में स्वामी जी को पता भी नहीं होता कहां का राजा आया और निदीवन में सेवा करके चलाएं